पीम नरेंद्र बोधी आज यूपी के आगरा और महारास्टर के शोलापुर का करेंगे दोरा कई योजनाओ का शिलान्यास आज राजसभा में पेश किया जाएगा समण आरक्षर संसोधन बिदेयक सरकार ने जताई बिल के पास होने की उम्मीद समाजवादी पार्टी ने किया बिल का समर्थन कहा सभी जगों पर असामानता दूर करे सरकार अयोध्य विवाद पर सुप्रीम कोट की समविधान पीट का गठन दस जन्वरी से पांच जजों की बेंच करेगी सुनबाई कुम से पहले स्वामी बासुदेवानन्द सरस्वती की निकली पेशवाई जगा जगा भक्तों ने लिया आशिरवाद पारंपरिक अंदाज में निकला भव्य जुलूस सेकडों साधूओं ने लिया हिस्सा कुम के रंग में रंगा दिखा प्रयाग राज खनन मामले में जिक राने पर अखिलेश ने परिवार के साथ फोटो ट्वीट पर बया किया दर्द लिखा दुनिया जानती है इस ख़बर में हुआ है मेरा जिक्र क्यूँ मुजफरपूर की अदालत ने दा एक्सिडेंटल प्राइम मिनिस्टर के कलाकार अनुपम खेर समेट तीन पर एफ आई यार का दिया आदेश मनमोहन की छवी विगाडने का अरोग कैसर गंच से बीजेपी सांसत ब्रज भूशर सिंग ने गांधी परिवार पर साधा निशाना राहुल को बताया बेई मान लखीम पूर खीरी में सीवर को लेकर महिलाओं की लाठी डंडों से मार पीट का वीडियो वाइरल